T20 World Cup का आगाज आज से यूएई में हो गया है, लेकिन क्रिकेट के प्रशंसकों को इंतजार है रविवार को होने वाले महामुकाबले का, जब दुबई में भारत और पाकिस्तान की टीम आपस में भिड़ेंगी। पाकिस्तान ने इस मुकाबले के लिए अपनी टीम का ऐलान भी कर दिया है। मैच से एक दिन पहले विराट कोहली ने टीम इंडिया को लेकर संकेत तो दिए, लेकिन प्लेइंग 11 के बारे में साफ-साफ नहीं बताया।
दुबई में भारत पाकिस्तान मुकाबले का मंच सज चुका है। रविवार की शाम को ठीक साढ़े सात बजे ये मैच शुरू होगा। मैच को लेकर दोनों ही देशों में क्रिकेट फैंस के मन में जबरदस्त उत्साह बना हुआ है। वैसे इस बार टी-20 वर्ल्ड कप का आयोजन भारत में होना था, लेकिन कोरोना महामारी के चलते बीसीसीआई ने इसे यूएई में कराने का फैसला किया। टी-20 वर्ल्ड कप से पहले यहीं पर आईपीएल भी कराया गया है, इसीलिए भारतीय टीम यहां पिछले करीब एक महीने से लगातार खेल रही है। मौसम और पिच से भारतीय टीम अभ्यस्त हो चुकी है। वैसे यूएई को पाकिस्तान का भी होम ग्राउंड ही माना जाता है, क्योंकि पाकिस्तान आने से अधिकांश विदेशी टीमें इनकार कर देती हैं और मजबूरी में पाकिस्तान को क्रिकेट सीरीज यूएई में ही खेलनी पड़ती है। पाकिस्तान ने मैच से एक दिन पहले ही अपनी 12 सदस्यीय टीम का ऐलान भी कर दिया है। प्लेइंग 11 इनमें से अंतिम समय में चुनी जाएगी। पाकिस्तान की टीम में बाबर आजम कप्तान, मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, मोहम्मद हफीज, शोएब मलिक, आसिफ अली, हैदर अली, इमाद वसीम, शादाब खान, हसन अली, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ। टीम के पूर्व कप्तान Sarfaraz Ahmed अंतिम 12 में शामिल नहीं किए गए हैं। मैच को लेकर दोनों टीमों पर बेहद ज्यादा दबाव है, क्योंकि जो टीम मुकाबला जीती उसके लिए सेमीफाइनल तक का सफर आसान हो जाएगा। मैच को लेकर बन रहे दबाव के बीच टीम इंडिया के Captain Virat Kohli ने मीडिया के सामने आकर कहा कि हमारे लिए एक मैच की तरह है और उसी तरह हम इसे खेलेंगे। हार्दिक पांड्या को लेकर उठ रहे सवालों पर विराट ने कहा कि वो गेंदबाजी नहीं भी करता तो भी हार्दिक एक मैच विनर है। वैसे आपको बता दें कि पाकिस्तान की टीम ना तो भारत को एक दिवसीय वर्ल्ड कप में हरा पाई है और ना ही टी-20 वर्ल्ड कप में। टी-20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान भारत के सामने 5 बार आया है और पांचों बार जीत भारत को मिली है। इसीलिए इस मैच में भी भारतीय टीम फेवरेट मानी जा रही है। यहां तक कि पाकिस्तानी विशेषज्ञ भी इस मुकाबले में भारत की जीत का चांस ज्यादा बता रहे हैं। db live ki report.